जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपनी यूट्यूब चैनल RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग जो बात कर रहे थे, जो क्वेश्चंस के बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, ये क्वेश्चन जो है railway ALP, railway ALP के जो हमारे टेक्निक जो ट्रेड से रिलेटेड जो एग्ज़ाम होंगे उन टेक्निकल एग्ज़ामों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जैसे, और हम बात करते हैं तो जो हमारा है DRDO, ISRO, SAIL, BARC और जो भी हमारे टेक्निकल एग्ज़ाम होते हैं उन टेक्निकल एग्ज़ामों के लिए जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिछली क्लास पे हमने जो 100 क्वेश्चन तक डिस्कशन किया था, आज हम लोग जो उसके आगे से क्लास को जो है कंटिन्यू करने वाले हैं। तो जो है आज का हमारा जो 101 नंबर क्वेश्चन है, फेस प्लेट का प्रयोग करते हैं डैश। यह क्वेश्चन जो है हमारे DRDO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो हम लोग बात करते हैं जो हमारा है फेस प्लेट का प्रयोग करते हैं डैश। ऑप्शन है फिनिश जॉब को पकड़ने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है जॉब को सहारा देने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है गोल जॉब को पकड़ने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है अनियमित जॉब को पकड़ने के लिए। हम लोग जो क्या कहते हैं फेस प्लेट का प्रयोग करते हैं अनियमित जॉब को जो है पकड़ने के लिए फेस प्लेट का जो है इस्तेमाल करते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। फेस प्लेट का प्रयोग, फेस प्लेट का प्रयोग अनियमित जॉब को पकड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो भी हमारे अनियमित आकार के जो जॉब होते हैं उन जॉबों को पकड़ने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, फेस प्लेट का प्रयोग करते हैं। यह कास्ट आयरन की गोल गोलाकार प्लेट होती है, जो हमारी क्या होती है फेस प्लेट होती है। फेस प्लेट हमारी किस मेटल की होती है, कास्ट आयरन की जो है गोलाकार प्लेट होती है। कैसी गोलाकार प्लेट होती है, इसके सेंटर में अतिरिक्त आंतरिक चूड़ियां कटी होती हैं। जो surface plate sorry face plate होता है, फेस प्लेट के आंतरिक में क्या होता है, आंतरिक भाग में जो है चूड़ियां कटी होती हैं। इसके फेस पर आयताकार या टी आकार के स्लॉट कटे होते हैं। इसके जो इसके फेस पर जो हमारा फेस प्लेट होता है, इसके फेस पर जो फेस वाला भाग होता है, इस ये हमारा जो है क्या है कि सरफेस प्लेट है। यह सरफेस प्लेट में क्या होता है कि आयताकार या जो है इसमें क्या होते हैं कि इसमें जो है टी स्लॉट जो है इस प्रकार से क्या होते हैं कि हमारे जो है टी स्लॉट जो है कटे होते हैं, जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं कि जॉब को जो है नट और बोल्टों की सहायता से जो है जॉब को क्लैंप करने के लिए जो है इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 102 नंबर क्वेश्चन है।
102 नंबर क्वेश्चन है, फेस प्लेट पर जॉब की बैलेंसिंग की जाती है। फेस प्लेट को पर जॉब की बैलेंसिंग की जाती है। यह भी क्वेश्चन जो है हमारा DRDO Turner में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है अच्छी फिनिश प्राप्त करने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है जॉब को एक समान घुमाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है स्पीड बढ़ाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है टूल पर पकड़ने वाले दबाव को कम करने के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जॉब को एक समान घुमाने के लिए। जब हम फेस प्लेट पर बैलेंसिंग करते हैं या इसी को हम लोग क्या कहते हैं कि जॉब को जो हम डायल करते हैं, तो क्या होता है कि यह जो है जॉब को जो है एक समान घुमाने के लिए जो है फेस, फेस प्लेट पर जो है जॉब की जो है बैलेंसिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 103 नंबर क्वेश्चन है, ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग किया जाता है। ड्राइविंग प्लेट का जो है प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है आंतरिक अंदरूनी क्रियाओं के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है फेसिंग ऑपरेशन के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है फिक्सचर व वर्क पीस बांधने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है सेंटर व डॉग कैरियर के बीच जॉब को घुमाने के लिए। ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग जो है किया जाता है सेंटर व डॉग कैरियर के बीच जॉब को जो है घुमाने के लिए ड्राइविंग प्लेट का जो है प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, इसके पॉइंट पर बात करते हैं। ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग, ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग सेंटर व डॉग कैरियर के बीच जॉब को घुमाने के लिए करते हैं। जब हम लोग क्या करते हैं कि ड्राइविंग प्लेट के माध्यम से क्या करते हैं कि जॉब को जो है सेंटर टू सेंटर जो है बांधने के लिए, यह क्या होता है कि डॉग कैरियर होता है, डॉग कैरियर के बीच में जो है जॉब को घुमाने के लिए कैरियर तथा ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग उपयोग खराद क्रिया में किया जाता है। जब लेथ मशीन पर ही हम लोग इसका कैरियर और डॉग प्लेट ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग जो है लेथ मशीन क्रिया में जो है किया जाता है। जब कार्यखंड खंड केंद्रों के बीच में पकड़ा जाता है, जो कार्यखंड होता है, जो हमारा वर्क पीस होता है, वर्क पीस क्या किया जाता है, ये एक सेंटर ये है और ये एक सेंटर, एक सेंटर ये हमारा है, एक सेंटर ये है, इन दोनों के सेंटरों में जब क्या किया जाता है कि जॉब को जो है पकड़ा जाता है। इन दोनों के सेंटरों में जब जॉब को पकड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि केंद्रकों के बीच में जो है पकड़ा जाता है, इसकी सहायता से, किसकी सहायता से, ड्राइविंग प्लेट की सहायता से कार्यखंड को घुमाऊ गति जो है प्राप्त होती है। इससे डॉग कैरियर के माध्यम से क्या होती है, कार्यखंड को जो है घुमाऊ गति प्राप्त होती है। ये देख सकते हैं आप जो है इसमें देखिए ये वाला हिस्सा क्या है हमारा, ये जो हेडी स्टॉक में, में लगा होता है, इसी में हमारा क्या होता है कि ड्राइविंग प्लेट होता है। ये हमारी क्या है, कैरियर और खराद डॉग, ये हमारा क्या है डॉग कैरियर। इसमें क्या किया गया, जॉब को जो है एक पिन की सहायता से जो है सेंटर टू सेंटर जॉब को जो है क्लैम्प किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 104 नंबर क्वेश्चन है, लेथ मशीन पर उच्च गति पर वर्क पीस की टर्निंग के लिए वर्क पीस को निम्न में से किस केंद्र द्वारा सेंटर के बीच में पकड़ा जाता है? क्वेश्चन है हमारा 104 नंबर क्वेश्चन है, लेथ मशीन पर उच्च गति पर हाई स्पीड पर वर्क पीस की टर्निंग करने के लिए वर्क पीस को निम्न में से किस केंद्र द्वारा सेंटर में के बीच पकड़ा जाता है? ऑप्शन है बॉल सेंटर, नेक्स्ट ऑप्शन है हॉब सेंटर, नेक्स्ट ऑप्शन है पाइप सेंटर, नेक्स्ट ऑप्शन है रिवॉल्विंग सेंटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, revolving centre के माध्यम से जो है केंद्रों के बीच, केंद्रों द्वारा जो है केंद्र, केंद्र द्वारा सेंटर के बीच में जो है रिवॉल्विंग सेंटर के माध्यम से जो है पकड़ा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए यह क्वेश्चन जो हमारा क्या कहते हैं DRDO में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। इस प्रकार के सेंटर में घर्षण पैदा नहीं होती है। जो हमारे रिवॉल्विंग सेंटर होते हैं, रिवॉल्विंग सेंटर में क्या होती है कि घर्षण पैदा नहीं होती है, क्योंकि इसकी बॉडी एक बियरिंग फिट रहती है। जिसकी बॉडी में क्या होता है कि एक बियरिंग जो है फिट रहती है। इस प्रकार कार्य के साथ सेंटर भी घूमता है। जो सेंटर होता है यह क्या करता है कि वर्क पीस के जो साथ जो है घूमता है। इसका मुख्य उपयोग वहां पर किया जाता है जहां पर बड़े व भारी कार्य को अधिक स्पीड पर चलाना हो। जो हमें क्या होता है कि जो बड़े और जो भारी वर्क पीस होते हैं वहाँ पर क्या किया जाता है कि हाई स्पीड में चलाने के लिए जो है रिवॉल्विंग सेंटर का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 105 नंबर क्वेश्चन है, फॉलोअर स्टडी फिक्स की जाती है। यह भी क्वेश्चन जो हमारा क्या कहते हैं DRDO में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा 105 नंबर क्वेश्चन है, फॉलोअर स्टडी फिक्स की जाती है। ऑप्शन है टेल स्टॉक पर, नेक्स्ट ऑप्शन है बेड स्टॉक बेड पर, नेक्स्ट ऑप्शन है सैडल पर, नेक्स्ट ऑप्शन है हेड स्टॉक पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सैडल पर। फॉलोअर स्टडी हमारी किस पर फिक्स की जाती है? सैडल पर जो है फिक्स की जाती है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। फॉलोअर स्टडी के स्टडी लेथ के कैरिज के सैडल पर लगाया जाता है। लेथ के कैरिज के सैडल पर जो है फॉलोअर स्टडी जो है लगाया जाता है। यह कैरिज के साथ चलता है। जो फॉलोअर स्टडी होती है, जब हमारा कैरिज जो है मूवमेंट करता है, कैरिज हमारी जब चलाई जाती है तभी जो है हमारी फॉलोअर स्टडी जो है चलती है। फॉलोअर स्टडी को हम किस पर लगाया जाता है? कैरिज के सैडल पर लगाया जाता है। कहाँ पर? सैडल पर लगाया जाता है। इस प्रकार कटिंग प्रक्रिया के दौरान कार्यखंड को लगातार सपोर्ट प्राप्त होता है। क्या होता है कि कार्यखंड के द्वारा जो सपोर्ट जो है वर्कपीस को जो है सपोर्ट लगातार जो है सपोर्ट प्राप्त होता है। इसमें दो एडजस्टेबल जा होते हैं। जो फॉलोअर स्टडी होती है, फॉलोअर स्टडी में हमारे दो एडजस्टेबल जा होते हैं जिनका उपयोग फिनिशिंग टर्निंग के लिए किया जाता है, के लिए किया जाता है, जिनका प्रयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं, फॉलोअर स्टडी का उपयोग जो है फिनिशिंग टर्निंग के लिए जो है किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 106 नंबर क्वेश्चन है, अनियमित जॉब को टर्न करने के लिए जॉब को बांधा जाता है। यह क्वेश्चन जो हमारा DRDO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा जो है एक सौ सिक्स नंबर, एक सौ छह नंबर क्वेश्चन है, अनियमित जॉब को टर्न करने के लिए जॉब को बांधा जाता है। ऑप्शन है थ्री जा चक पर, नेक्स्ट ऑप्शन है टू जा चक पर, नेक्स्ट ऑप्शन है ड्राइविंग प्लेट पर, नेक्स्ट ऑप्शन है फेस प्लेट पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D face plate पर। अनियमित आकार के जाबों को जो टर्न करने के लिए जाब को जो है फेस प्लेट पर जो है बांधा जाता है। कहाँ पर बांधा जाता है? फेस प्लेट पर जो है बांधा जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, फेस प्लेट कास्ट आयरन की बनी होती है। फेस प्लेट हमारा किस मटेरियल का बना होता है? कास्ट आयरन मटेरियल का जो है बना होता है ये। और अनियमित जाब को, जो अनियमित आकार के जाबों को जो है पकड़ने के लिए या नट बोल्ट की सहायता से क्लैंप करने के बाद टर्न घुमाया, घुमाना, टर्न किया जा सकता है, टर्न किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 107 नंबर क्वेश्चन है, मेंड्रिल एक वर्क होल्डिंग डिवाइस है, यह बनाया जाता है। क्वेश्चन हमारा 107 नंबर क्वेश्चन है, मेंड्रिल एक वर्क होल्डिंग डिवाइस है, यह बनाया जाता है। ऑप्शन है माइल्ड स्टील, नेक्स्ट ऑप्शन है कास्ट आयरन, नेक्स्ट ऑप्शन है पीतल, नेक्स्ट ऑप्शन है हाई कार्बन स्टील। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, high carbon steel की जो है मेंड्रिल बनाई जाती है। किस मेटल की बनी होती है? हाई स्पीड स्टील की, high sorry high carbon steel की जो है मेंड्रिल बनी होती है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। मेंड्रिल मेंड्रल एक कार्य को पकड़ने वाली डिवाइस है, इसको हाई कार्बन स्टील से बनाकर हार्डवर्क टेम्पर किया जाता है। किस मेटल से जो है हाई कार्बन स्टील मेटल से जो है बनाकर हार्डवर्क टेम्पर जो है किया जाता है मेंड्रिल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 108 नंबर क्वेश्चन है, लेथ पर ढलाई के लिए मशीनिंग हेतु किसमें पकड़ा जाना चाहिए? क्वेश्चन है हमारा, लेथ पे पर ढलाई के मशीनिंग हेतु किस पर पकड़ा जाना चाहिए? ऑप्शन है कॉलेट चक, नेक्स्ट ऑप्शन है थ्री जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है फेस प्लेट, नेक्स्ट ऑप्शन है फोर जा चक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोर जा चक। किस पर? फोर जा चक पर जो है पकड़ा जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। लेथ पर ढलाई हुई जॉब मशीनिंग के लिए चार जबड़ा चक में पकड़ा जाता है। फोर जा चक में जो है पकड़ा जाता है। इससे स्वतंत्र रूप से चक को स्लॉट में आगे पीछे चलाने का प्रबंध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 109 नंबर क्वेश्चन है, मिनरल का उपयोग किया जाता है। A mandrel is use to hold, mandrel का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है भारी कार्य के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है पतले कार्यखंड में, नेक्स्ट ऑप्शन है खोखले कार्यखंड में, नेक्स्ट ऑप्शन है इसेंट्रिक वर्क या विकेंद्रीय कार्यखंड में। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C hollow work में। खोखले कार्यखंड में जो है मेंड्रिल का प्रयोग किया जाता है। किसमें? खोखले कार्यखंड में जो है मेंड्रिल का प्रयोग किया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, मेंड्रिल के बारे में बात करते हैं, मेंड्रिल के, के बारे में बात करते हैं। मेंड्रिल का प्रयोग खोखले कार्यखंडों की बाहरी सतह पर मशीनिंग करने के दौरान दौरान सहारने के लिए किया जाता है। खोखले जाबों को जो है पकड़ने के लिए जो है सहारा देने के लिए हम लोग इसका मेंड्रिल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 110 नंबर हमारा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 110 नंबर क्वेश्चन है, the different spindle speed on a lathe form, lathe के स्पिंडल की गति होती है। क्वेश्चन है लेथ के स्पिंडल की गति होती है। ऑप्शन है अर्थमेटिकल प्रोसीजन्स गुणात्मक श्रेणी क्रम में, नेक्स्ट ऑप्शन है जियोमेट्रिकल प्रोग्रेशंस ज्यामितीय श्रेणी क्रम में, नेक्स्ट ऑप्शन है हारमोनिकल प्रोग्रेशंस हरात्मक श्रेणी क्रम में, नेक्स्ट ऑप्शन है स्थैतिक प्रोग्रेशन स्थितिक श्रेणी क्रम में। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B geometrical progression ज्यामितीय श्रेणी क्रम में जो है होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन था हमारा लेथ के स्पिंडल की गति होती है, ज्यामितिक श्रेणी क्रम में जो है लेथ के स्पिंडल की गति होती है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। लेथ के स्पिंडल की गति ज्यामितीय श्रेणी क्रम में होती है। स्पिंडल एक चक्कर में औजार जितनी दूरी पर चलता है। जब हमारा क्या करता है कि स्पिंडल, जब हमारा स्पिंडल क्या करता है कि एक चक्कर, मान लीजिए हमारा स्पिंडल है, यह स्पिंडल क्या कर रहा है कि एक चक्कर में जितना हमारा जो है राउंड घूमेगा, जितनी दूरी तक चलता है वह चक्कर में, एक चक्कर में औजार जितनी दूरी तक चलता है वह दूरी फीट का नाम कहलाती है। जब हमारा स्पिंडल रोटेट करेगा, एक चक्कर लगाएगा और जो हमारा औजार होगा, कटिंग टूल होगा, वह जितनी दूरी तक जाएगा वही क्या होती है कि हमारी जो है फीट कहलाती है। इसमें मिलीमीटर में प्रति चक्कर में व्यक्त करती करते हैं, मिलीमीटर प्रति चक्कर में जो है व्यक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 111 नंबर क्वेश्चन है, the chuck perfect perfect for quick setting and accurate centering on of a job is. शीघ्र शीघ्र सेटिंग तथा वास्तविक सेंटरिंग के लिए उपयुक्त चक है। ऑप्शन है three jaw universal chuck, next option है फोर जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है कॉलेट चक, नेक्स्ट ऑप्शन है मैग्नेटिक चक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C collet chuck. C is right answer, collet chuck. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। शीघ्र सेटिंग तथा वास्तविक सेटिंग के लिए उपयुक्त कॉलेट चक कहते हैं। कौन सा चक उपयुक्त जो है कॉलेट चक कहते हैं। कॉलेट चक द्वारा पतले जॉब सुगमता से तथा कम समय में भी पकड़ा जाता है। कॉलेट चक के माध्यम से ही जो पतले जॉब्स होते हैं, पतले जॉबों को जो है सुगमता पूर्वक आसानी से जो है पकड़ा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 112 नंबर हमारा क्वेश्चन है, 112 नंबर क्वेश्चन है, एक फेस प्लेट निम्नलिखित में से किसको पकड़ने के लिए प्रयोग किया जाता की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 112 नंबर क्वेश्चन है, एक फेस प्लेट निम्नलिखित में से किसको पकड़ने के लिए प्रयोग की जाती है। ऑप्शन है गोल जाबों को, नेक्स्ट ऑप्शन है फिनिश्ड जाबों को, नेक्स्ट ऑप्शन है अनियमित जाबों को, नेक्स्ट ऑप्शन है खोखले जाबों को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनियमित जाबों को जो है पकड़ने के लिए फेस प्लेट का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 113 नंबर क्वेश्चन है, steady rest is generally used for. Steady rest सामान्यतः के लिए डैश के लिए उपयुक्त है। यह क्वेश्चन जो है ISRO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है होल्डिंग द टूल्स, उपस्करों को पकड़ने। नेक्स्ट ऑप्शन है support of turning for turning long and cylinder workpiece, लंबे और पतले कार्य कार्य वस्तु के टर्निंग के लिए सहायता है। नेक्स्ट ऑप्शन है इसेंट्रिक टर्निंग, उत्केंद्र टर्निंग। नेक्स्ट ऑप्शन है क्लैंपिंग ऑफ वर्कपीस, कार्य वस्तु को की क्लैंपिंग। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर B steady rest. Steady rest का प्रयोग किया जाता है support for turning long and slender workpiece, लंबे और पतले कार्य वस्तु के टर्निंग के लिए जो है किया जाता है, स्टडी रेस्ट का प्रयोग जो है किया जाता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। स्टडी रेस्ट, स्टडी रेस्ट सामान्यतः लंबे और पतले कार्यखंड के टर्निंग की सहायता के लिए उपयुक्त होता है, जो लंबे जाबों को जो है पकड़ने और उनकी टर्निंग के लिए जो है सहारा देने के लिए जो है स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। जब सिरे पर कार्यखंड चक में पकड़ा गया हो और दूसरे सिरे पर टेल स्टॉक के स्थान पर इसका भी, इसका प्रयोग भी किया जा सकता है। इस अवस्था में कार्यखंड के इस सिरे पर छेद तथा फेसिंग क्रिया भी की जा सकती है। फेसिंग क्रिया भी जो इस ऑपरेशंस के माध्यम से जो है किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 114 नंबर क्वेश्चन है, identify, identify the type of tool holding device shown is the figure. चित्र में प्रदर्शित औजार स्थितिकरण उपयुक्ति युक्तियों को पहचानिए। यह हमारा जो है कौन सा चक जो है टूल पोस्ट जो है हमारा जो है दिखाया गया है, क्या कहते हैं ड्राइंग के माध्यम से। ऑप्शन है single way tool post, next option universal tool post, next option four way tool post, next option quick change tool post. यह जो है हमारा किसको दिखाया गया है, यह हमारा किसको दिखाया गया है, four way tool post. Drawing में जो हमारी देख रहे हैं यह हमारा किस चित्र को दर्शाया गया है, फोर वे टूल पोस्ट, चतुर्थ श्री औजार पोस्ट को जो है ड्राइंग के माध्यम से जो है हमारा क्या किया गया है, दिखाया गया है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। इस टूल पोस्ट पर एक साथ चार टूल बांधे जा सकते हैं। जो हमारा फोर वे टूल पोस्ट होता है, जो चार टूल चार चार टूल पोस्ट होता है, इसमें हम एक साथ क्या कर सकते हैं कि चार टूल जो है एक साथ जो है क्लैम्प कर सकते हैं। इन्हें बारी बारी से टर्निंग क्रियाओं के लिए उपयोग किया जा सकता है। जो भी हमारे चार टूल्स क्लैंप होते हैं उन चारों टूलों को एक एक बार जो है बारी बारी से जो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। टूलों को क्लैंप करने के लिए ऊपर की ओर वर्गाकार हेड वाले स्क्रू लगे होते हैं। टूल को जो है हम क्लैंप करने के लिए ये जो फोर वे टूल पोस्ट होता है, इस टूल पोस्ट में हमारे क्या है कि वर्गाकार ये बोल्ट लगे, एक टूल पोस्ट इधर, एक टूल पोस्ट इधर, एक टूल पोस्ट और एक टूल पोस्ट हमारा जो इधर की ओर। फोर वे टूल पोस्ट जो है इसमें क्या होता है कि हमारे चार टूल एक साथ जो है क्लैंप किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 115 नंबर क्वेश्चन है, for machining a irregular shaped job on a lathe it should be held by. Lathe पर एक अनियमित आकार की कास्टिंग को मशीन में लगाने के लिए इसे पकड़ा जाना चाहिए। ऑप्शन है कॉलेट चक, नेक्स्ट ऑप्शन है magnetic chuck, next option three jaw chuck, next option है फोर जा चक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोर जा चक। चार जबड़ा चक में जो है अनियमित आकार के जो कास्टिंग वाले जाब होते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, फोर वी फोर जा चक में जो है क्लैंप किया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। लेथ मशीन पर एक अनियमित आकार का कार्यखंड पकड़ने के लिए जो अनियमित आकार के जो कास्टिंग वाले अनियमित आकार के जाब होते हैं उनको पकड़ने के लिए फोर जा चक का प्रयोग करते हैं तथा इन चकों का प्रयोग रुच ढले कार्यखंड, वर्गाकार, अष्टभुजाकार और तथा अनियमित आकृति के कार्यखंडों, अनियमित आकृति के जो हमारे वर्कपीस होते हैं को पकड़ क्षमता अधिक होती है। इसमें जो पकड़ने की क्षमता होती है क्या होती है, अधिक होती है, परंतु यूनिवर्सल की अपेक्षा इस पर कार्यखंड को समांजित करने के अधिक समय लगता है। इस पे जो है जॉब को जो कार्यखंड को डायल करने में या एक्यूरेट करने में जो है अधिक समय जो है लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 116 नंबर क्वेश्चन है, एंगल कट व छोटे या कम टेपर के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन है हमारा 116 नंबर क्वेश्चन है, एंगल कट व छोटे या कम टेपर के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है कम सैडल, नेक्स्ट ऑप्शन है कंपाउंड रेस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है क्रॉस स्लाइड, नेक्स्ट ऑप्शन है एप्रन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, compound slide का जो है प्रयोग किया जाता है। कंपाउंड स्लाइड के माध्यम से एंगल कट छोटे या कम टेपर जो है काटे जाते हैं। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एंगल कट व छोटे या कम टेपर के लिए कंपाउंड रेस्ट या कंपाउंड स्लाइड का प्रयोग किया जाता है। हम लोग क्या कहते हैं, कंपाउंड रेस्ट को कंपाउंड स्लाइड के भी नाम से जो है जाना जाता है। इसी के सहायता से हम लोग क्या करते हैं, एंगल कट छोटी या कम टेपर जो है काटने के लिए जो है प्रयोग किया जाता है। यह क्रॉस स्लाइड के ऊपर लगा होता है। यह हमारी क्या होती है कि जो क्रॉस स्लाइड होती है, क्रॉस स्लाइड के ऊपर जो है लगा होता है। कौन सी स्लाइड, कंपाउंड स्लाइड जो है लगी होती है। इसमें एक वृत्ताकार घूर्णी स्विवेल बेस तथा टूल पोस्ट स्लाइड होता है। इसी पर क्या होता है, जो कंपाउंड स्लाइड या कंपाउंड रेस्ट होते हैं, इसी पर हमारी जो है स्विवेल बेस तथा टूल पोस्ट भी जो है स्लाइड करते हैं। घूर्णी आकार डिग्रियों में अंशांकित होता है। इसका प्रयोग कोणी कट, एंगुलर कट लगाने तथा कम लंबाई के टेपर बनाने के लिए जो है किया जाता है। कम लंबाई के जो है टेपर बनाने के लिए कंपाउंड रेस्ट या कंपाउंड स्लाइड का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 117 नंबर क्वेश्चन है, पतले छड़ को पकड़ने हेतु क्या उपयुक्त की प्रयोग, क्या युक्ति प्रयोग होती है? क्वेश्चन है हमारा 117 नंबर क्वेश्चन है, पतले छड़ को पकड़ने हेतु क्या युक्ति प्रयोग होती है? यह क्वेश्चन जो हमारा DRDO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है थ्री जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है फोर जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है कॉलेट चक, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पतले छड़ों को जो है पकड़ने के लिए कॉलेट चक का जो है इस्तेमाल किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए कॉलेट चक के बारे में बात करते हैं कि हमारा जो है कॉलेट चक होता क्या है। कॉलेट चक, इस प्रकार के चक का प्रयोग छोटे साइज के जाब या और पिनों आदि को पकड़ने के लिए किया जाता है। जो कॉलेट चक होता है, कॉलेट चक के माध्यम से जो है छोटे साइज के जाबों या पिनों को जो है पकड़ने के लिए किया जाता है। इसमें बेलनाकार, चौकोर, अष्टभुजा भुज आकार के जाब आसानी से बांधे जा सकते हैं। इन सब के लिए के लिए अलग-अलग प्रकार के चकों का प्रयोग किया जाता है। जैसे बेलनाकार, गोलाकार, चौकोर, अष्टभुजाकार, षष्ठभुजाकार आकार के जो जाब होते हैं, इनको जो है पकड़ने के लिए अलग-अलग प्रकार के जो है जाब चकों का जो है इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 118 नंबर क्वेश्चन है, कौन से चक द्वारा पकड़ने से जाब स्वतः एलाइन हो जाता है? ऐसा कौन सा चक है जिससे पकड़ने पर जाब जो है स्वतः अलाइन हो जाता है? यह क्वेश्चन DRDO Machinist और DRDO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। थ्री जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है फोर जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन मैग्नेटिक चक, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फोर जा सॉरी थ्री जा चक। थ्री जा चक के माध्यम से जो है इसी के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, सेल्फ सेंटरिंग चक या स्वतः अलाइन चक भी जो है कहते हैं। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, थ्री जा चक के बारे में बात करते हैं कि हमारा जो है थ्री जा चक जो है होता क्या है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे यूनिवर्सल चक भी कहते हैं। यूनिवर्सल चक के नाम से भी जो है जाना जाता है थ्री जा चक को। इसमें तीन थ्री जा होते हैं। कितने जा होते हैं हमारे जो है थ्री जा चक में तीन जा होते हैं, जो कि चक की चाबी के साथ स्वतः एक साथ अलाइनमेंट हो जाते हैं। स्वतः क्या होते हैं कि एक साथ जो है अलाइनमेंट हो जाते हैं। इस थ्री जा में गोल जाब को आसानी से बांधा जा सकता है। गोलाकार के जो जाब होते हैं उसे आसानी से जो है बांधा जा सकता है थ्री जा चक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 119 नंबर क्वेश्चन है, खराद के लिए, लेथ के लिए बेलनाकार रफ कास्टिंग को कसकर पकड़ने के लिए निम्नलिखित में से, से किसका प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से जो है किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है क्वेश्चन है हमारा एक सौ नाइन नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, खराद के लिए बेलनाकार रफ कास्टिंग को कसकर पकड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है थ्री जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है फोर जा चक, चार जा चक, नेक्स्ट ऑप्शन है कॉलेट चक, नेक्स्ट ऑप्शन है चुंबकीय चौक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कॉलेट चक का जो है इस्तेमाल किया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, जो हमारा कॉलेट चक होता है क्या, सेमी ऑटोमेटिक मशीनों पर लंबे बेलनाकार लट्ठों को पकड़ने के लिए कॉलेट चक का प्रयोग किया जाता है। सेमी ऑटोमेटिक मशीनों पर लंबे बेलनाकार लट्ठों को जो है पकड़ने के लिए कॉलेट चक का प्रयोग किया जाता है। कॉलेट चक एलाई स्टील के बनाए जाते हैं। कॉलेट चक हमारे किस मेटल के बने होते हैं? एलाई स्टील के जो है बने होते हैं। इनकी बॉडी को स्लिट किया जाता है। कॉलेट चक की बॉडी को जो है क्या किया जाता है? स्लिट किया जाता है। इसके पश्चात इन्हें हार्ड व टेम्पर्ड किया जाता है। क्या किया जाता है? हार्ड व टेम्पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 120 नंबर क्वेश्चन, 120 नंबर क्वेश्चन है, थ्री जा चक के अंदर कौन सी चूड़ियां कटी होती हैं? क्वेश्चन है हमारा 120 नंबर क्वेश्चन है, थ्री जा चक के अंदर कौन सी चूड़ियां कटी होती है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी अजमेर में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है B A thread, next option है square thread, next option है स्क्रॉल थ्रेड, नेक्स्ट ऑप्शन है एकमी थ्रेड। थ्री जा चक के अंदर हमारी कौन सी चूड़ियां कटी होती हैं? स्क्रॉल थ्रेड जो है कटी होती हैं। कौन सी thread? Scroll thread, scroll thread जो है थ्री जा चक के अंदर जो है चूड़ियां कटी होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question हमारा 21 नंबर क्वेश्चन है, एक सौ इक्कीस सॉरी एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, लंबे बेलनाकार जॉब के दूसरे सिरे को लेथ के किस पार्ट द्वारा सपोर्ट किया जाता है? क्वेश्चन हमारा 121 नंबर क्वेश्चन है, लंबे बेलनाकार जॉब के दूसरे सिरों को लेथ के किस पार्ट द्वारा सपोर्ट किया जाता है? ऑप्शन है tail stock, next option है head stock, next option carriage, next option है टूल रेस्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए है टेल स्टॉक। टेल स्टॉक के माध्यम से जो है सपोर्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 122 नंबर क्वेश्चन है, the tool for holding and turning the threading die known is, पेंच काटने जाने वाली डाई को पकड़ने व एवं मरोड़ने वाले उपकरण को डैश कहा जाता है। ऑप्शन है हैंडल, नेक्स्ट ऑप्शन है एडजस्टेबल रिंच, नेक्स्ट ऑप्शन है स्टॉक, नेक्स्ट ऑप्शन है ड्रिफ्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्टॉक जो है कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टॉक जो है कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 123 नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is job Supporting device. निम्नलिखित में से कौन सा जॉब को सहारा देने वाला उपकरण है? ऑप्शन है steady rest, next option mandrel, next option face plate, next option है चक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A steady rest. Steady rest क्या करता है कि लंबे जाबों को जो है सहारा देने के लिए जो है स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। यह जो है कास्ट आयरन मेटल का जो है बना होता है। कार्यखंड को घुमाने के लिए खुली सतह प्रदान करता है। कैसी खुली सतह जो है प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 124 नंबर क्वेश्चन है। 124 नंबर क्वेश्चन है, स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। यह क्वेश्चन जो है DRDO Turner में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है जॉब को चलाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है जॉब को पकड़ने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन जॉब को सहारा देने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन टेढ़े मेढ़े जॉबों के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, steady rest का प्रयोग जो है जॉब को सहारा देने के लिए स्टडी रेस्ट का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 126 नंबर क्वेश्चन है हमारा, यह आरआरबी चंडीगढ़ में पूछा हुआ क्वेश्चन है। फॉलोअर स्टडी को फिक्स किया जाता है। क्वेश्चन है हमारा फॉलोअर स्टडी को जो है फिक्स किया जाता है। ऑप्शन है लेथ कैरिज पर, next option tail stock, next option head stock पर, नेक्स्ट ऑप्शन है लेथ बेड पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A lathe carriage पर। फॉलोअर स्टडी को किस पर फिक्स किया जाता है? लेथ कैरिज पर जो है फिक्स किया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। फॉलोअर स्टडी को लेथ कैरिज पर फिट किया जाता है। किस पे? लेथ कैरिज पर फिट किया जाता है। यह कैरिज के साथ साथ चलता है। जो फॉलोअर स्टडी होती है कैरिज के साथ साथ चलती है। इस प्रकार कटिंग क्रियाओं के दौरान कार्यखंड को लगातार सपोर्ट प्रदान प्राप्त करता, लगातार जो है सपोर्ट जो है प्राप्त करता है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।